हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको प्रकृति की एक अद्भुत जादूगरी दिखाऊंगी जो मेरे बगीचे में घटित हुई। बचपन में हमने किताबों में तितलियों की lifecycle यानी जीवन चक्र के बारे में पढ़ा था, पर मैंने कभी सोचा नहीं था कि तितली का ये जीवन चक्र मैं अपनी आंखों से और वो भी अपने बगीचे में होते हुए देख पाऊंगी। ये इस लॉकडाउन में मुझे प्रकृति से मिला सबसे सुंदर तोहफा है। लॉकडाउन के दौरान मेरे बगीचे में करीबन सात से आठ तितलियों का जन्म हुआ और इस बार मैंने जब छोटी सी धारियों वाली इल्ली अपने पौधे पर देखी तो मैंने ठान लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए, इस बार इल्ली से तितली बनने के सफ़र के हर स्टेप को मैं रिकॉर्ड करूंगी और आप तक पहुंचाऊंगी। और इस जिद में उस तितली का जन्म हमारी कार में हुआ। अब ये कैसे हुआ ये जानने के लिए आइए देखते हैं ये वीडियो। मैं पौधों पर रोज़ नज़र रखे हुए थी। 28 नवंबर को फाइकस पर मुझे छोटी सी इल्ली दिखी। ये इल्लियाँ दिन भर खाती हैं और बीच-बीच में जब इनका आकार थोड़ा बड़ा हो जाता है अपनी स्किन भी छोड़ती हैं। 28, 29, 30 नवंबर और 1 दिसंबर यानी चार दिनों में मुझे बहुत कम ही इनकी ग्रोथ दिखाई दी। 4 दिसंबर को मुझे ये पिछले कुछ दिनों से थोड़ी ज़्यादा बड़ी दिखाई दी। ये इल्लियाँ या तो पेड़ से चिपकी इस तरह से बैठी रहती हैं या फिर दिन भर पत्तियाँ खाती रहती हैं। जैसे जैसे इन इल्लियों की ग्रोथ होती है, इनका आकार बढ़ता जाता है, हर थोड़े दिन के अंतराल में ये अपनी स्किन छोड़ती हैं और उसे ये खा भी लेती हैं। देखिए यहाँ पर उसने अपनी स्किन उतार दी है, छोड़ दी है और उसे वो खा भी रही है। पत्ते भी ये कुछ खास तरीके से खाती है। पत्ते जहाँ तनों से जुड़े हुए रहते हैं पहले वो उनको काटती है, फिर पत्ती जब लटक जाती है तब उन पे उल्टी बैठ जाती है, यानी सिर नीचे, और पत्ती को नीचे की ओर से ही खाना शुरू करती है। और जब वो पूरी पत्ती ख़त्म हो जाती है तो दूसरी पत्ती के साथ यही प्रक्रिया अपनाती है। जब तक ये इल्लियाँ Pupa नहीं बन जाती बस खाती ही रहती हैं और पौधे की लगभग सारी पत्तियाँ चट कर जाती हैं, क्योंकि Pupa बनने से लेकर तितली बनने तक ये बीच में कुछ नहीं खा पाती, ये कवर के अंदर बंद रहती हैं, इसलिए इस दौरान की खुराक भी ये पहले से ही जमा कर लेती हैं। Pupa बनने से पहले ये इल्लियाँ उल्टी लटक जाती हैं और फिर Pupa में बदल जाती हैं। अनफॉर्चुनेटली मैं वो बीच का हिस्सा शूट नहीं कर पाई, पर ये देखिए यहाँ पर ये इल्ली उल्टी लटकी हुई है और कुछ देर बाद, क्या कहिए कुछ घंटों बाद ये Pupa बन जाएंगी। सुबह सवा आठ बजे जब मैं ये देखने आई थी तो वो इल्ली उल्टी लटकी हुई थी और अभी देखिए अभी सवा ग्यारह हो रहा है और ये पीले रंग के Pupa में बदल गई है।
मतलब इल्ली से Pupa बनने में इसे तीन घंटे लगे। अगले दिन वो पीले रंग का Pupa मेटलिक गोल्डन कलर में बदलने लगता है, चमकदार। रात को तो ऐसा लगता है जैसे पौधे पर कोई सोने की चीज़ लटक रही है। इसके पीछे भी एक विशेष कारण है। इसकी चमक से डरकर दूसरे कीड़े इसे नुकसान नहीं पहुंचा पाते। Pupa बनने के बाद इसकी ऊपरी हलचल बिल्कुल बंद हो जाती है। ये एक जगह पर लटका रहता है, परंतु अंदर तितली बनने की प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। मेटलिक गोल्ड कलर में चेंज होने के बाद इस Pupa के ऊपर हल्की हल्की धारियाँ दिखाई देती हैं और समय के साथ ये धारियाँ ब्राउन और उसके बाद ब्लैक यानी हल्की भूरी और उसके बाद काले रंग में बदलने लगती हैं। इल्ली से तितली बनने में सामान्यतः दो से चार हफ्ते का समय लगता है। मैंने 28 नवंबर को एक छोटी सी इल्ली देखी थी जो 11 दिसंबर को एक Pupa में बदल गई थी, यानी इल्ली से Pupa बनने में उसे पूरे 14 दिन 14 डेज लगे। Pupa में जो धारियाँ हैं वो धीरे धीरे डार्क ब्राउन और उसके बाद काली होने लगती हैं और जो गोल्डन हिस्सा है वो भी धीरे धीरे काले रंग में बदलने लगता है। Pupa जितना अधिक काला होता जाएगा वो तितली बनने के उतने ही करीब होता जाएगा। और ये देखिए, ये जो Pupa है काफ़ी तेज़ी से काले रंग में बदलते जा रहा है और जिस तेज़ी से ये बदल रहा है मुझे लगता है कल तक इसमें से तितली बाहर आ जाएगी। आज 25 दिसंबर है यानी क्रिसमस, और सुबह के पाँच बजकर चालीस मिनट हो रहे हैं और ये देखिए Pupa गोल्डन से चेंज होकर ट्रांसपेरेंट हो गया है और अंदर तितली के छोटे छोटे बॉडी पार्ट्स हैं वो दिखाई देने लगे हैं। अभी सुबह के छः बजकर पैंतालीस मिनट हो रहे हैं और देखिए Pupa पूरी तरह से काला दिखाई देने लगा है। सात, फिर आठ, फिर अब तो नौ बज चुके हैं, पर अभी भी तितली Pupa से बाहर नहीं आई है। सामान्यतः सुबह छः से सात के बीच में तितली Pupa से बाहर आ जाती है, परंतु आज ठंड इतनी है कि शायद वो भी Pupa से बाहर निकलने को तैयार नहीं है। और मुश्किल ये है कि हमें आज शहर से बाहर जाना है और अगर हमने और इंतज़ार किया तो अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचते पहुंचते हमें बहुत रात हो जाएगी। इसलिए हमने एक डिसीजन लिया। हमने एक प्लास्टिक का डब्बा डब्बा लिया और उसमें चारों तरफ होल किया और Pupa वाली डाल काट कर हमने उसमें डाल दिया, क्योंकि हमें पता था अब डाल काटने से Pupa या उसके अंदर मौजूद तितली को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। और उसे लेकर हम निकल पड़े अपने रोमांचक सफ़र पर। और सुबह दस बजकर पैंतीस मिनट पर हमने उसमें हलचल देखी तो हमने उसे बाहर निकाल कर शूट करना शुरू किया और देखिए अब Pupa में से तितली बाहर आ रही है।
निकलने के तुरंत बाद तितली के पंख सिकुड़े व गीले रहते हैं। खाली Pupa पर बैठकर उन्हें हिल हिल कर वह सुखाती है और इसमें करीबन दो घंटे लगते हैं। ये देखिए, उनके पंख अभी बिल्कुल सिकुड़े हुए हैं और वह हिल रही है। धीरे धीरे सूख कर वो पंख फैलने लगेंगे। जैसे जैसे पंख सूखते जाएंगे उनका आकार बढ़ते जाएगा। ग्यारह पैंतालीस हो रहे हैं और देखिए पहले की तुलना में पंख कुछ अधिक फैले हुए बड़े लग रहे हैं, पर अभी भी तितली उड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं है। और ये देखिए, ये है प्रोबोसिस। एक घड़ी के स्प्रिंग की तरह गोल लंबी सूंडनुमा खोखली उसकी जीभ होती है, जिससे वह फूलों का रस यानी नेक्टर चूसती है। उसे भी वो बाहर निकालने की कोशिश कर रही है। और अभी ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट हो रहे हैं और देखिए तितली के पंख पूरी तरह से सूख चुके हैं, वो उन्हें पूरी तरह से फैला रही है, यानी उड़ने को तैयार है। और ये है Indian common crow butterfly. अब तितली अपनी ज़िंदगी के सफ़र के लिए पूरी तरह से तैयार है। हमने उसके लिए एक अच्छी सी जगह देखी और उसके सफ़र को जीने के लिए आज़ाद कर दिया। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.